साथियों, इमानदारी की इस ताकत ने, गरीबी के जीवन ने, मुझे वो ताकत दी, कि मैं गरीबों के लिए इतना कुछ कर पाया। हमारी सरकार के हर योजना के केंद्र में, गाव और गरीब रहे हैं। आजादी के बाद, हमारी पहली ऐसी सरकार है, जिसने गावों के बारे में इतना सोचा है, इतना काम किया है। हम देश के हर गावों तक सड़क पहुँचाने के लक्ष पर काम कर रहे हैं। गावों में रहने वाली माता और बहनों के लिए करोडों सोचाले बना कर, हमने उनकी पीड़ा कम की है। गावों में रहने वाले गरीब बहनों को हमने मुप्त गैस कनेक्शन दिया है। गावों में रहने वाले हर गरीब के पास अपनी पकी छत हो, इस पर भी हमारी सरकार काम कर रही है। ये आप लोग इतना प्यार करते है। जाते हो और वो लोग परेशान हो जाते हैं। गावों में रहने वाले हर व्यक्ति के पास अपना बैंक खाता हो। इसकी कोशिस हमने जंदन योजना के माद्दम से की है। अब तक डाक घरों को बैंक में बदल कर हर गावों तक बैंक ले जाने का काम भी किया जा रहा है। गावों में रहने वाले दूर दराज इलाकों के बच्चों को ही ध्यान में रखकर हम मिशन इंद्र धनुष चला रहे हैं। साथियों दसकों से गरीब पैसे के अभाव के बिना इलाज से ही तडपता रहा। इलाज के लिए गर बार तक भी कि जाता था। लेकिन ये महा मिलावटी आपको जूठे नारे ही देते रहे। आपके इस सेवक ने इलाज की आपकी चिंता को समझा। और इसी वज़र से आज आईश्यमान भारत आपके सामने है। आज गरीब से गरीब का भी अच्छे अस्पताल में मुप्त इलाज संभव हो पाया है। पम बास्वाटी आपके इलाज से नारे ही आपके के दो जाआए है। झाल झाल